राम राम, सस्रीकाल, जय जवान, जय किसान, सभी पसुपालग भाईयों को और सभी किसान भाईयों को तो आज हम आपके लिए फिर दुबार असे लेकर करके आई हैं किसान नेपियर फारम, गाउं बैणी बाथ्ष्यापूर, जिलाहिंसार, हरियाना तो देखे, इस फारम पर लगभग 40-45 परकार का हरेचारे की विरैटी है और पसु पालन में, डैरी फारम में हरेचारे का बड़ा ही महतव रोल होता है क्योंकि हम लंबे समय तक पसु का अगर हराचारा नहीं देते हैं तो पसु दूद कम कर देता है और लगातार चारा चलने वाला अगर आपने एक बार इचारे को लगा दिया तो लगातार पांस साल से लेके आट-दस साल तक दुबारा लगाने की जुरूत नहीं है तो सर्दी गर्मी लगातार तो आज हम यह भी बताएंगे आपको ताइवान जैंट किंग और नेपिर जो सिंपल नेपिर होता है उसमें फरक देखिए आप कितना फरक है तो देखिए जो चारा आजम आपको बता रहे हैं उस चारे को चैख खारा पानी हो चैज जमीन कैसी भी हो पूरे बारत वर्स में हम डिलीर कराते हैं होम डिलीरी चैख कोरियर से हो चैख ट्रांसपोर्ट से हो मतलब सभी बेजने की सुईदा है और पूरे बारत वर्स में चैख खारा पानी हो चैख कैसी रित्ती मिट्टी हो चैख मोटी मिट्टी हो सबी में लगने वाला ये और लगातार एक बार लगाकर कि 8-10 साल तक आप लगातार चारा ले सकते हैं सर्दी गर्मिन सर्दी में भी इसका मतलब गरोथ जो नेपिर की गरोथ होती है वो थोड़ी रुक जाती है लेकिन जो ताइवान जेंट किंग रास है उसकी गरोथ रुकती तो है लेकिन उन चारों से कम रुकती है तो सर्दी का टाइम है तो देखिए इस चारे को आप इस चारों को देख ले अच्छे तरीके से इसका बुडवार देख ले और इसका फुटाओ देख ले तो देखिए इस पोदे की मतरब दूसरी कटिंग है पहली कटिंग में इसका फुटाओ थोड़ा कम था लेकिन अब ज्यादा हो गया है तो इसी तरह से इसका फुटाओ सारी आप आगे देखे लें ये इस तरीके से मतलब फुटाओ बड़ा जबर्दस है इसका फुटाओ होता है पोदे का उसमें जो कल्ले निकलते हैं एक पोदे में से वो बरपूर मातरा में निकलते हैं और इसकी लगाने की तीन वाई तीन पर तीन वाई तीन तो इसकी चोड़ाई होनी चीए और दो वाई दो पर लंबा करते हैं एक पोदे में से कितने पोदे निकले में यह देखिए अब इसमें के अगर गिंटी हम करते हैं तो सहीद गिंट पी नहीं नहीं आएंगे यह देखिए एक दो तीन क्यार पांट छे साथ आठ नो दस जारा Bara, Dera, Sjáða, Fandra, Sjóla, Settra, Allara, Unnis, Dís, Yggis, Væs, Degis, और इदर 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 43, 44, 41, 42, 43, 44, 44, 43, 44, 43, 44, 43, 45, 44, 45, 45, 45, 45, 65, 35, 30, 35, 40, 35, 40, 40, 90. 62, मतलब मेरे कहने का मतलब है, एक पोदे से 62 पोदे, मतलब इतना जबरदस इस जैंट की इंगरास का फुटाओ है, आप देख रहे हैं, मतलब इनी एक पोदे में अठाव निकले, आप इसके अंदर गिनके देखने, 60, 62 और 70, 80, 90, 100 तक की गिनती हमने की है, एक पोदे से 100 प इस पोदे के अंदर इतना जबरदस फुटा हूँ है, तो से मतलब आप अकर एवरेज लगाते हैं, तो 50 एवरेज लगा ले, एक पोदे में से 50 किले निकलते हैं, मतलब और जो नईपियर होता है, उसके अंदर 20-30, जोर मार के 20 पोदे जोरू निजलते हैं, वो साइड में हम आपको वो भी दिखाते हैं, ये नेपियर है, आप उद्धर से भी देख लिए, ये सिंपल नेपियर है, ये भी दूसरी कटिंग है, इसके अंदर पोदे के अंदर एक, एक, दो, तीन, प्यार, पांच, छे, साथ, आच, नो, दस, ज्यारा, बारा, तेरा, सौदा, पंद ज्वार की अंदर, इस गास की अंदर, कितना जबर्दस्त फोटा हो है, ये हम कह नहीं सकते, तो अगर आप ताल का का काम करना चाहते हैं, या पसूव, आरे-चारे के बेचने का सेल का का काम करना चाहते हैं, तो ताइवान, जैंट, किंग, ग्रास, इस से उप्पर, पोव चारा नहीं है, आप लिए देखी लिए, मैंने पहले भी आपको दिखाया था, कितना जबर्दस्त इसका फुटा हो है, इसके दूसरी सेकिंड कटिंग है, और जैसे जैसे इसकी हम कटिंग करते जाएंगे, ये तीन फुट का गैप है, ये पूरा बर जाएगा, तो वजन म हम जैसे हरे चारे का अगर बिजनेस करना चाते हैं, बेचने के लिए, तो वजन जादा उतरेगा, पलस इसके अंदर जो पोदे हैं, वो जादा निकलेंगे, वो एक एक कड़ से, कम से कम आपको बता देता हूँ, एक साल के अंदर हम पांच अजार कॉंट्र, चारह जार से पांच अजार कॉंट्र ले सकते हैं, अपने पस्वों को डैरी फार्मर के लिए हरे चारे की अच्छी वैस्ता कर सकते हैं, अगर विजनेस करना चाते हैं, तो अपने विजनेस को सफल बना सकते हैं, इस चारे को लगा करके, तो दोस्तों, आगे आने वाले टेम में हैं, हम इसकी अलग-अलग और वीडियो दो चालिस परकार की मैंने आपको विराइटी बताए थी उनकी अलग-अलग वीडियो बना करके अपने यूटूब चैनल पर फेस्बूक पेज पर नाच रहेंगे